अध्याय 19। अब सब एक साथ, बधाई हो, आप अभी भी पढ़ रहे हैं। हमने जो कुछ सीखा है, उसे एक साथ जोड़ने का समय आ गया है। ये अध्याय थोड़ा सा सारांश है। कुछ छोटे और कार्रवाई योग्य सबक जो आपको बेहतर वित्तीय निर्णय लेने में मदद कर सकते हैं। सबसे पहले, मैं आपको एक दंत चिकित्सक की नियुक्ति के बारे में एक कहानी सुनाता हूँ जो बुरी तरह से खराब हो गई थी। यह हमें आपके पैसे का क्या करना है, इस बारे में सलाह देने के खतरों के बारे में कुछ महत्वपूर्ण सिखाता है। क्लैरेंस ह्यूजेस 1931 में दंत चिकित्सक के पास गए। उनके मुंह से दर्द फैल रहा था। उनके दंत चिकित्सक ने दर्द को कम करने के लिए उन्हें क्रूड एनेस्थीसिया के तहत रखा। जब क्लैरेंस घंटों बाद जागा तो उसके 16 दांत कम थे और उसके टॉन्सिल को हटा दिया गया था। और फिर सब कुछ गलत हो गया। एक हफ्ते बाद उनकी सर्जरी की जटिलताओं से क्लैरेंस की मृत्यु हो गई। उनकी पत्नी ने दंत चिकित्सक पर मुकदमा दायर किया, लेकिन इसलिए नहीं कि सर्जरी खराब हो गई थी। 1931 में हर सर्जरी में मौत का खतरा था। क्लैरेंस, उसने कहा, पहली बार में प्रक्रियाओं के लिए कभी सहमति नहीं दी। और अगर उससे पूछा गया तो नहीं। मामला अदालतों में घूमता रहा, लेकिन कहीं नहीं गया। 1931 में डॉक्टर और रोगी के बीच सहमति श्वेत श्याम नहीं थी। एक अदालत ने इस विचार का सारांश दिया कि डॉक्टरों को सर्वोत्तम चिकित्सा निर्णय लेने के लिए स्वतंत्रता की आवश्यकता होती है। इसके बिना हम विज्ञान की प्रगति का आनंद नहीं ले सकते। अधिकांश इतिहास के लिए चिकित्सा का लोकाचार यह था कि डॉक्टर का काम रोगी को ठीक करना था और रोगी ने डॉक्टर की उपचार योजनाओं के बारे में जो सोचा था वो प्रासंगिक नहीं था। डॉक्टर जे काट्स ने अपनी पुस्तक the silent world between doctor and patient में दर्शन के बारे में लिखा है। डॉक्टरों ने महसूस किया कि उस उद्देश्य को पूरा करने के लिए वे अपने रोगियों की शारीरिक और भावनात्मक ज़रूरतों को पूरा करने के लिए बाध्य थे और अपने स्वयं के अधिकार पर ऐसा करने के लिए अपने रोगियों के साथ उन निर्णयों के बारे में परामर्श किए बिना जो करने की आवश्यकता थी। यह विचार कि मरीज भी अपने डॉक्टरों के साथ निर्णयों के बोझ को साझा करने के हकदार हो सकते हैं, कभी भी दवा के लोकाचार का हिस्सा नहीं था। ये अहंकार या द्वेष नहीं था। यह दो बिंदुओं में विश्वास था। हर मरीज ठीक होना चाहता है। उन्हें ठीक करने का एक सार्वभौमिक और सही तरीका है। यदि आप उन दो बिंदुओं पर विश्वास करते हैं तो उपचार योजनाओं में रोगी की सहमति की आवश्यकता नहीं है।
लेकिन ऐसा नहीं है कि दवा कैसे काम करती है। पिछले 50 वर्षों में मेडिकल स्कूलों ने सूक्ष्म रूप से शिक्षण को बीमारी के इलाज से हटाकर रोगियों के इलाज की ओर स्थानांतरित कर दिया। इसका मतलब है कि उपचार योजनाओं के विकल्प तैयार करना और फिर रोगी को आगे का सबसे अच्छा रास्ता तय करने देना। यह प्रवृत्ति आंशिक रूप से रोगी संरक्षण कानूनों द्वारा संचालित थी, आंशिक रूप से काट्स की प्रभावशाली पुस्तक द्वारा, जिसमें तर्क दिया गया था कि रोगियों के बारे में बेतहाशा अलग अलग विचार हैं कि दवा में इसके लायक क्या है, इसलिए उनकी मान्यताओं को ध्यान में रखा जाना चाहिए। काट्स ने लिखा, यह दावा करना खतरनाक बकवास है कि उनकी कला और विज्ञान के व्यवहार में चिकित्सक अपने परोपकारी इरादों पर भरोसा कर सकते हैं। क्या करना सही है इसका न्याय करने की उनकी क्षमता। यह इतना आसान नहीं है। चिकित्सा एक जटिल पेशा है और चिकित्सकों और रोगियों के बीच की बातचीत भी जटिल है। वो अंतिम पंक्ति महत्वपूर्ण है। चिकित्सा एक जटिल पेशा है और चिकित्सकों और रोगियों के बीच की बातचीत भी जटिल है। आप जानते हैं कि कौन सा पेशा समान है? वित्तीय सलाह। मैं आपको नहीं बता सकता कि आपके पैसे का क्या करना है, क्योंकि मैं आपको नहीं जानता। मुझे नहीं पता कि तुम क्या चाहते हो। मुझे नहीं पता कि आप इसे कब चाहते हैं। मुझे नहीं पता कि आप इसे क्यों चाहते हैं। इसलिए मैं आपको यह नहीं बताने जा रहा हूँ कि आपके पैसे का क्या करना है। मैं आपके साथ क्लैरेंस ह्यूजेस के इलाज वाले दंत चिकित्सक की तरह व्यवहार नहीं करना चाहता। लेकिन डॉक्टर और दंत चिकित्सक निश्चित रूप से बेकार नहीं हैं। उन्हें ज्ञान है। वे बाधाओं को जानते हैं। वे जानते हैं कि क्या काम करता है। भले ही मरीज अलग अलग निष्कर्ष पर आते हैं कि उनके लिए किस तरह का उपचार सही है। वित्तीय सलाहकार समान हैं। पैसे में सार्वभौमिक सत्य हैं। भले ही लोग अलग अलग निष्कर्ष पर आते हैं कि वे उन सत्यों को अपने स्वयं के वित्त पर कैसे लागू करना चाहते हैं। उस चेतावनी के साथ आइए कुछ छोटी अनुशंसाओं को देखें जो आपके पैसे के साथ बेहतर निर्णय लेने में आपकी सहायता कर सकती हैं। जब चीजें सही हो रही हों तो विनम्रता और गलत होने पर क्षमा, करुणा खोजने के लिए अपने रास्ते से हट जाएं, क्योंकि यह कभी भी उतना अच्छा या बुरा नहीं होता जितना दिखता है।
दुनिया बड़ी और जटिल है। भाग्य और जोखिम दोनों वास्तविक और पहचानने में कठिन हैं। ऐसा तब करें जब आप खुद को और दूसरों को आंकें। भाग्य और जोखिम की शक्ति का सम्मान करें और आपके पास बेहतर होगा उन चीज़ों पर ध्यान केंद्रित करने का मौका जिसे आप वास्तव में नियंत्रित कर सकते हैं। आपके पास सही रोल मॉडल खोजने का एक बेहतर मौका होगा। अहंकार कम, धन अधिक। पैसा बचाना आपके अहंकार और आपकी आय के बीच का अंतर है। और धन वो है जो आप नहीं देखते हैं। तो भविष्य में अधिक सामान या अधिक विकल्प रखने के लिए आज आप जो खरीद सकते हैं उसे दबाकर धन का निर्माण किया जाता है। आप कितना भी कमा लें, आप कभी भी धन का निर्माण नहीं करेंगे जब तक कि आप इस बात पर ढक्कन नहीं लगा सकते कि आप अपने पैसे के साथ आज कितना मजा ले सकते हैं। अपने पैसे का प्रबंधन इस तरह से करें जिससे आपको रात को सोने में मदद मिले। यह कहने से अलग है कि आपको उच्चतम रिटर्न अर्जित करने या अपनी आय का एक विशिष्ट प्रतिशत बचाने का लक्ष्य रखना चाहिए। कुछ लोगों को तब तक नींद नहीं आएगी जब तक कि वे सबसे अधिक रिटर्न नहीं कमा रहे हों। दूसरों को केवल एक अच्छा आराम मिलेगा यदि वे रूढ़िवादी रूप से निवेशित हैं। प्रत्येक अपने स्वयं के लिए। लेकिन नींव, क्या यह मुझे रात में सोने में मदद करती है? सभी वित्तीय निर्णयों के लिए सबसे अच्छा सार्वभौमिक गाइड पोस्ट है। यदि आप एक निवेशक के रूप में बेहतर करना चाहते हैं, तो आप जो सबसे शक्तिशाली काम कर सकते हैं वो है अपना समय क्षितिज बढ़ाना। निवेश में समय सबसे शक्तिशाली बल है। इससे छोटी चीजें बड़ी हो जाती हैं और बड़ी गलतियां दूर हो जाती हैं। यह भाग्य और जोखिम को बेअसर नहीं कर सकता है, लेकिन यह लोगों के लायक होने के करीब परिणामों को आगे बढ़ाता है। बहुत सी चीजें गलत होने पर ठीक हो जाएं। आप आधे समय में गलत हो सकते हैं और फिर भी भाग्य बना सकते हैं, क्योंकि छोटी छोटी चीजें ही अधिकांश परिणामों के लिए जिम्मेदार होती हैं। कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप अपने पैसे के साथ क्या कर रहे हैं। आपको बहुत सी चीजों के काम न करने के साथ सहज होना चाहिए। दुनिया बस ऐसी ही है। इसलिए आपको हमेशा व्यक्तिगत निवेश के बजाय अपने पूरे पोर्टफोलियो को देखकर मापना चाहिए कि आपने कैसा प्रदर्शन किया है। खराब निवेश और कुछ बकाया निवेशों का एक बड़ा हिस्सा होना ठीक है। यह आमतौर पर सबसे अच्छा मामला है। यह देखते हुए कि आपने व्यक्तिगत निवेश पर ध्यान केंद्रित करके कैसे किया है।
विजेताओं को उनकी तुलना में अधिक शानदार दिखता है और हारने वालों को उनकी तुलना में अधिक खेदजनक दिखाई देता है। अपने समय पर नियंत्रण पाने के लिए धन का उपयोग करें, क्योंकि अपने समय पर नियंत्रण न रखना खुशी पर इतना शक्तिशाली और सार्वभौमिक दबाव है। आप जो चाहते हैं उसे करने की क्षमता, जब आप चाहते हैं, जिसके साथ आप चाहते हैं, एज जब तक आप चाहते हैं। वित्त में मौजूद उच्चतम लाभांश का भुगतान करता है। अच्छे और कम आकर्षक बने। आप जितने हैं, आपकी संपत्ति से कोई भी प्रभावित नहीं है। आप सोच सकते हैं कि आपको एक फैंसी कार या एक अच्छी घड़ी चाहिए, लेकिन आप शायद जो चाहते हैं वो सम्मान और प्रशंसा है, और आप अश्वशक्ति और क्रोम की तुलना में दयालुता और विनम्रता के माध्यम से उन चीज़ों को हासिल करने की अधिक संभावना रखते हैं। सहेजें, बस बचाओ। आपको बचाने के लिए किसी विशेष कारण की आवश्यकता नहीं है। कार या डाउन पेमेंट या मेडिकल इमरजेंसी के लिए बचत करना बहुत अच्छा है, लेकिन उन चीज़ों के लिए बचत करना जिनकी भविष्यवाणी करना या परिभाषित करना असंभव है। बचत करने के सर्वोत्तम कारणों में से एक है। हर किसी का जीवन आश्चर्यों की एक सतत श्रृंखला है। बचत जो विशेष रूप से किसी भी चीज़ के लिए निर्धारित नहीं है, वो जीवन की अपरिहार्य क्षमता के खिलाफ एक बचाव है जो आपको सबसे खराब समय में नरक से बाहर निकाल सकता है। सफलता की लागत को परिभाषित करें और उसे चुकाने के लिए तैयार रहें, क्योंकि कुछ भी सार्थक मुफ्त नहीं है। और याद रखें कि अधिकांश वित्तीय लागतों में दृश्यमान मूल्य टैग नहीं होते हैं। वित्त जगत में अनिश्चितता, संदेह और अफसोस आम लागतें हैं। वे अक्सर भुगतान करने लायक होते हैं, लेकिन आपको उन्हें जुर्माना के बजाय फीस, बदले में कुछ अच्छा पाने के लिए भुगतान करने लायक कीमत के रूप में देखना होगा, एक जुर्माना जिससे आपको बचना चाहिए। त्रुटि के लिए पूजा कक्ष। भविष्य में क्या हो सकता है और अच्छा करने के लिए आपको भविष्य में क्या करने की आवश्यकता है के बीच एक अंतर है जो आपको धीरज देता है, और धीरज वो है जो समय के साथ मिश्रित जादू बनाता है। त्रुटि के लिए कमरा अक्सर एक रूढ़िवादी बचाव की तरह दिखता है, लेकिन अगर यह आपको खेल में रखता है तो यह कई गुना अधिक भुगतान कर सकता है। वित्तीय निर्णयों के चरम छोर से बचें। समय के साथ हर किसी के लक्ष्य और इच्छाएं बदल जाएंगी, और आपके पिछले फैसले जितने चरम थे, उतना ही आप विकसित होने पर उन्हें पछतावा हो सकता है। आपको जोखिम पसंद करना चाहिए क्योंकि यह समय के साथ भुगतान करता है। लेकिन आपको विनाशकारी जोखिम से डरना चाहिए क्योंकि यह आपको भविष्य के जोखिम लेने से रोकता है जो समय के साथ चुकाना होगा। आप जो खेल खेल रहे हैं उसे परिभाषित करें और सुनिश्चित करें कि आपके कार्य नहीं है एक अलग खेल खेलने वाले लोगों से प्रभावित होना। गड़बड़ी का सम्मान करें। स्मार्ट, सूचित और उचित लोग वित्त में असहमत हो सकते हैं, क्योंकि लोगों के लक्ष्य और इच्छाएं बहुत भिन्न होती हैं। कोई एक सही उत्तर नहीं है, केवल वो उत्तर जो आपके लिए काम करता है। अब मैं आपको बताता हूँ कि मेरे लिए क्या काम करता है।